जितने भी nda के घटक दल हैं, जितने भी उनके साथ गठबंधन में जाने वाले हैं, उनसे कहीं लाखों गुना ज़्यादा मेरे नेता chirag paswan जी के आज लोकप्रियता जो बढ़ी है, जो आपको देखने के लिए हर जगह मिलेगी।
हम्म।
लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के कार्यकर्ता हर 40 सीटों पे मुस्तैदी के साथ काम कर रही है और आने वाले समय में अगर जो भी सीट हमको मिलती है, जो भी सीट हमको मिलेगी, निश्चित रूप से वो सब सीट हम लोग nda के साथ मिल करके 40 के 40 सीट जीतने का काम करेंगे। पारस जी तो हमारे कोई फैक्टर ही नहीं है, हमारे उनका क्या फैक्टर है भाई?
अच्छा, nda के पार्ट है वो,
तो nda का पार्ट है तो वो ना समझेंगे, हमसे उनको क्या मतलब है?
यानी कि बीजेपी जिस तरह से सीटों का बंटवारा करेगी आप चुपचाप रख लीजिएगा, चाहे एक सीट दे या दो सीट दे।
क्यों सीट हम रख लेंगे भाई? मेरा तो सारा क्लियर है सीट, हमको क्या रख लेना है? हमारा तो सारा चीज़ हो चुका है, तो इसमें क्लियर क्या करना है कि वो जो देगा जो रख लेंगे।
कि बीजेपी को यह भरोसा है कि दलित का नेता chirag paswan पशुपति पारस नहीं।
अरे भ-, अरे भरोसा क्या, निश्चित रूप से आपने देखा दो दो सीट हम लोग जीतने का काम किए। जो उपचुनाव हुआ, कुडनी हुआ, आपको गोपालगंज हुआ, ये सब आपने देखा ना। आज जहाँ मोकामा इतना वोटों से चुनाव हारा जाता था, जीता जाता था, देखिए कि कितना अंतर से ये चुनाव जीता गया।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। देखिए, चुनाव से पहले हर पार्टी अपनी अपनी एक रैलियां निकालती है और उसके बाद जिस पार्टी से भी वह गठबंधन करने जाती है उस समय अपनी ताकत को वह दिखाती है कि भाई मेरी ताकत इतनी है, जनता मुझे इतना पसंद करती है, और उसके बाद ही सीटों का भी बंटवारा होता है। चलिए, ऐसे ही एक पार्टी की हम बात करते हैं। आज हम लोजपा रामविलास पासवान के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan की बात करते हैं, क्योंकि जिस तरह से जो सुनने में आ रहा है कि chirag paswan बहुत जल्द ही nda के पार्ट बनने वाले हैं, यानी कि nda के साथ मिलने वाले हैं। उन्हें जेड सुरक्षा भी दिया गया है, पहले वाई सुरक्षा दिया गया था और अब जेड सुरक्षा भी दिया गया है। तो वो nda के साथ मिलेंगे तो उसके बाद कितने सीटों को nda यानी कि बीजेपी उन्हें देगी, कितने सीटों पर वो दावेदार रहेंगे। चलिए, इसी मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ लोजपा रामविलास पासवान की पार्टी के ही प्रवक्ता जितेंद्र जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जितेंद्र जी, आप लोग तो पहले कह रहे थे कि हम पूरे सीटों पर तैयारी हम करेंगे, लेकिन अब तो सुनने में आ रहा है कि भाई आप nda के पार्ट बनने जा रहे हैं, तो जितना आपको बीजेपी देगी उतना ही रखिएगा।
देखिए, जहाँ तक बात है पूरे सीट पे तैयारी करने के, तो पूरे सीट पे मेरी तैयारी है, 40 के 40 सीट पे। इसलिए 40 के 40 सीट पे मेरी तैयारी है कि मेरे नेता chirag paswan जी जिस तरह से समाज में आज जनता के विश्वास के पात्र बने हुए हैं, आप देख भी रहे होंगे कि जितने भी nda के घटक दल हैं, जितने भी उनके साथ गठबंधन में जाने वाले हैं, उनसे कहीं लाखों गुना ज़्यादा मेरे नेता chirag paswan जी के आज लोकप्रियता जो बढ़ी है, जो आपको देखने के लिए हर जगह मिलेगी। हर समाज के लोग, हर जाति और हर धर्म के लोग chirag paswan जी पे विश्वास और ये भरोसा जरूर जताए हुए हैं कि chirag paswan जी आने वाले समय में जनता का निश्चित रूप से जो आज तक के विकास नहीं हुआ वो विकास कराने का काम करेंगे।
अच्छा, आप लोगों का कुछ शर्त भी रहता है और क्या मतलब वैसे सीटों को आप लोग लीजिएगा जो पशुपति पारस के पास?
देखिए, ऐसा कोई हम शर्त से क्या होता है, हम बताया ना कि चालीस चालीस सीट पे मजबूती के साथ मेरी तैयारी है।
हर कोई
जब हम किसी पार्टी के साथ गठबंधन में जाएंगे, nda के साथ गठबंधन में जाएंगे, तो उनको पूरा व्यवस्था मिलेगा ना।
तो पूरा व्यवस्था मिलेगा, लेकिन आप गठबंधन में जाइएगा तो चालीसों सीट आपको नहीं मिलेगा।
अरे भैया, चालीस सीट मैं कहाँ बोल रहा हूँ कि चालीस के चालीस अगर हम ही को मिल जाएगा।
हम्म।
गठबंधन में तो सीट की बंटवारा जो है ना, हमारे नेता chirag paswan जी जो हैं, हमारे बड़े नेता जो हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष, वो ना बैठ के तय करेंगे।
सुन रहे हैं हाजीपुर से chirag paswan खड़ा होने वाले हैं।
देखिए, ये सुनने सुनने सुनाने से काम नहीं चलती है, जो होना है वो होगा, ठीक है ना। आपने क्या बोला, हमने क्या बोला, वो क्या बोला, जनता, आप ये देखिए कि हमारी तैयारी जो है पूरे चालीस सीट पे है। इसलिए चालीस सीट पे हमारा कार्यकर्ता, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के कार्यकर्ता हर चालीस सीटों पे मुस्तैदी के साथ काम कर रही है। और आने वाले समय में अगर जो भी सीट हमको मिलती है, जो भी सीट हमको मिलेगी, निश्चित रूप से वो सब सीट हम लोग nda के साथ मिल करके चालीस के चालीस सीट जीतने का काम करेंगे।
क्या लग रहा है nda के साथ आप लोग उसके पार्ट कब बनने वाले हैं?
पार्ट बनने वाले हमारे नेता बात कर रहे हैं, इस पर बात चल रही है।
हम्म।
आपको बहुत जल्दी आपको यह खबर चल जाएगी कि हाँ कब हम लोग।
तो रुकावट कहाँ आ रही है? जिस तरह से सुनने को मिल रहा है कि टिकट के लिए ही रुकावट आ रही है, सीटों का बंटवारा भी नहीं हो पा रहा है, इनको जो मन है वो सीट नहीं दिया जा रहा है। मतलब पहले से बीजेपी आपको जेट सुरक्षा दे दी है कि भाई शांत रहिए चिराग जी।
देखिए देखिए ये सब चीज़ जो है ना, सुरक्षा अलग पार्ट है, सुरक्षा अलग पार्ट है। और जहाँ तक सीट की बात है, सीट पे कोई दाव पेच फंसने की बात नहीं है। हमारा सीट ऑलरेडी जितना जीता हुआ है वो तो आपके सामने ही है, ठीक है। उस समय किसी तरह कोई रुकावट नहीं है, सारा क्लियर है, इसमें किसी चीज़ के कोई रुकावट नहीं है ना ना।
देखिए, जो आप बोल रहे हैं सुरक्षा अलग बात है, तो मैं आपको बता दूं कि जो जो लोग बीजेपी बीजेपी जिसका समर्थन दे रही है वही लोगों को सुरक्षा दिया जा रहा है। चाहे वीआईपी की बात करें या आप कुशवाहा की बात करें, उपेंद्र कुशवाहा की बात करें, chirag paswan की करें या बाबा बागेश्वर की बात करें,
देखिए, ये सब चीज़ जो है ना, आप लोग तोड़ मरोड़ के बताते रहते हैं कि जो nda में जा रहे हैं उनके लिए सुरक्षा, हमारे नेता को तो सुरक्षा बहुत पहले से मिली हुई है, ऐसा थोड़ी है कि हम, अरे भाई सुरक्षा, जेट की सुरक्षा भी, जेट प्लस की सुरक्षा उनको मिली हुई है।
वाई सुरक्षा भी मिला था, सही मिला था।
ऐसा नहीं है कि वो nda के पार्ट है तब सुरक्षा की बात है, ऐसी कोई बात नहीं है। सुरक्षा एक अलग चीज़ है, ठीक है ना। हमारे समाज में लोग के साथ हमारे नेता का तो आप स्थान देख रहे हैं। हमारे नेता की आज जो हर जाति और हर धर्म में लोगों की जो विश्वास जगी है, आज कोई भी पार्टी का आप एक नाम बता दीजिए, कहीं भी जाते हैं तो लाखों आदमी से ज़्यादा भीड़ रहती है। हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष इतना काम करते हैं। एक आपने देखा है बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, के के अनुसार जो उनका जो विजन चल रहा है, जो काम करने का जो तरीका है, निश्चित रूप से हर लोग उन पे विश्वास जमाए हुए हैं।
पशुपति पारस से कैसे मैनेज कीजिएगा सीटों पर?
देखिए, अब ये सब चीज़ आप बेकार के बात कर रहे हैं, आप हमसे क्वेश्चन भी कर रहे हैं। पारस जी तो हमारी कोई फैक्टर ही नहीं है, हमारे उनका क्या फैक्टर है भाई?
अच्छा, nda के पार्ट है वो,
तो nda का पार्ट है तो वो ना समझेंगे, हमसे उनको क्या मतलब है?
यानी कि बीजेपी जिस तरह से सीटों का बंटवारा करेगी आप चुपचाप रख लीजिएगा, चाहे एक सीट दे या दो सीट दे।
क्यों सीट हम रख लेंगे भाई? मेरा तो सारा क्लियर है सीट, हमको क्या रख लेना है? हमारा तो सारा चीज़ हो चुका है, तो इसमें क्लियर क्या करना है कि वो जो देगा जो रख लेंगे। हम तो जितना सांसद जीते हुए हैं उतना ही हमारा तो सीट है, उससे और आगे भी बात चल रही है।
अच्छा
हाँ, तो इसमें आपको, इसके लिए आपको दिमाग
अच्छा अच्छा, क्या लग रहा है कब तक आप ये संदेश हमें बताने वाले हैं, ये सूचना कब तक दीजिएगा,
सूचना क्या, जैसे ही आएगा पटल पे आपको सब दिख जाएगा, बहुत जल्दी दिखेगा।
कितने दिनों तक?
हमारे नेता जो है ना, राष्ट्रीय अध्यक्ष बैठे हुए नहीं, सारा बात चल रही है, रोज आए दिन मीटिंग हो रही है। अभी जो है ना, अभी जो है 28 तारीख के उद्घाटन है, उसके लिए लोग लगे हुए हैं, तो बात चल रही है। समाज में हर दिन आप देख रहे हैं कि हमारे नेता chirag paswan जी आना जाना सभी जगह कार्यक्रम हो रही है। ये सब चीज़ पे दिमाग आप लोग मत लगाइए और नहीं आप लोग जनता को बरगलाइए। एकदम हम लोग का सारा विजन क्लियर है, हम लोग 40 सीट पर तैयारी कर रहे हैं और 40 के 40 सीट हम लोग जीतेंगे।
यानी कि बीजेपी को ये भरोसा है कि दलित का नेता chirag paswan, पशुपति पारस नहीं।
अरे भ-, अरे भरोसा क्या, निश्चित रूप से आपने देखा दो दो सीट हम लोग जीतने का काम किए। जो उपचुनाव हुआ, कुडनी हुआ, आपको गोपालगंज हुआ, ये सब आपने देखा ना। आज जहाँ मोकामा इतना वोटों से चुनाव हारा जाता था, जीता जाता था, देखिए कि कितना अंतर से ये चुनाव जीता गया। तो आप समझ रहे हैं।
कर्नाटक के बारे में भी आप लोग कह रहे हैं कि वहाँ पशुपति पारस को भेजा गया तो भाई हार हो गई, अगर चिराग को भेजते तो जीत होती।
देखिए, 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 ये सब चीज़ जो है ना, हार होगी जीत होगी वो बात नहीं है।
आपकी पार्टी कह रहे हैं,
हमारे, हमारे नेता को गाइडलाइन नहीं मिला अगर जाते तो आपको निश्चित रूप से एक अलग रिजल्ट मिलती, ठीक है ना।
यानी कि पशुपति पारस से तो सीट ज़्यादा ही आप लोगों को मिलेगा।
देखिए, पा, अरे पारस जी से हम बोले ना कि पारस जी से हम लोग की कोई लड़ाई नहीं है। पारस जी से हम लोग की क्या लड़ाई है? उनकी अलग पार्टी है, हम लोग की अलग पार्टी है, उनका क्या स्थान है नहीं स्थान है वो आप उनसे जाके पूछिए।
ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो जितेंद्र जी हमारे साथ जुड़े हुए थे। जैसा कि अभी ये कह रहे हैं कि पशुपति पारस से हमें कोई लड़ाई नहीं है, लेकिन आए दिन खबरों में आप देखते ही हैं कि किस तरह से बयानबाजी चलती है दोनों पार्टियों के बीच में, दोनों क्या कुछ कहते हैं। और इन्होंने यहाँ तक कह दिया था कि भाई जितने भी उपचुनाव में chirag paswan गए वहाँ पर हमारी जीत हुई और बीजेपी की जीत हुई, और जहाँ पर कर्नाटक में पशुपति पारस गए और chirag paswan नहीं गए तो वहाँ पर बीजेपी की हार हो गई। चलिए हम इंतज़ार करते हैं कि भाई nda का पार्ट बनेंगे chirag paswan तो उसके बाद कितने सीटों को दिया जाएगा पशुपति ये chirag paswan की झोली में। इंतज़ार कीजिए, तब तक के लिए बने रहें Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।